omshanti. 28 मार्च के ईश्वर वरदान में आप सबका स्वागत है। आत्मिक शक्ति और फिर तन की शक्ति, दोनों का आपस में बहुत बड़ा संबंध है। आज इस वरदान में हम यही सीखेंगे। आत्मिक शक्ति के आधार पर तन की शक्ति का अनुभव करने वाले सदा स्वस्थ भवा। इस अलौकिक जीवन में, लौकिक जीवन मतलब वर्ल्डली जीवन, अलौकिक जीवन मतलब स्पिरिचुअल जीवन में आत्मा और प्रकृति दोनों की तंदुरुस्ती आवश्यक है। आत्मा और प्रकृति, जो शरीर हमारा प्रकृति का बना हुआ है, पाँच तत्वों का, दोनों की तंदुरुस्ती आवश्यक है, दोनों बराबर चलनी चाहिए। जब आत्मा स्वस्थ है तो तन का हिसाब किताब, तो तन का हिसाब किताब व तन का रोग सूली से कांटा बनने के कारण। तन का हिसाब किताब, तन में जब तक है तब तक हमारे पास में धन का हिसाब किताब, संबंधों का हिसाब किताब, मानसिक हिसाब किताब, तनाव, सब कुछ सारी चीज़ें, ये हिसाब किताब व तन का रोग सूली से कांटा बनने के कारण स्वस्थिति के कारण स्वस्थ अनुभव करते हैं। जब आत्मा स्वस्थ है तब, अगर आत्मा स्वस्थ है तो फिर छोटी-छोटी बातें भी बड़ी-बड़ी लगनी शुरू होती हैं। उनके मुख पर, चेहरे पर बीमारी के कष्ट के चिन्ह नहीं रहते। उनके चेहरे पर लगेगा नहीं कि वो बीमार हैं, उनके चेहरे पर लगेगा नहीं कि वो कष्ट में हैं, दुख में हैं। कर्म भोग के वर्णन के बदले कि मेरे साथ हाय ये हो रहा है, हाय उसने ऐसे कर दिया है, उसने ये बोल दिया, कर्म भोग के वर्णन के बदले कर्म योग की स्थिति का वर्णन करते हैं। मतलब कि प्रॉब्लम्स की बातें नहीं करते, कंप्लेन की बातें नहीं करते, क्रिटिसाइज नहीं करते, ब्लेम नहीं करते, वो कर्म योग की स्थिति का वर्णन करते हैं। मतलब कि वो स्पिरिचुअल बातों से, विजडम वाली बातों से वो हर प्रॉब्लम को छोटा बना देते हैं। वे परिवर्तन की शक्ति से कष्ट को संतुष्टता में परिवर्तन कर संतुष्ट रहते हैं। वे परिवर्तन की शक्ति से कष्ट को संतुष्टता में परिवर्तन कर संतुष्ट रहते और संतुष्टता की लहर फैलाते हैं। ना दुख की बातें करते हैं, ना प्रॉब्लम्स की बातें करते हैं, ना आपस में एक दूसरे को ऊपर नीचे दिखाते हैं, ना खुद ही ऊपर नीचे होते हैं मानसिक स्थिति से, और वो हमेशा संतुष्ट रहते हैं और संतुष्टता की लहर फैलाते हैं। कैसे? आत्मिक बल से, आत्मिक शक्ति से और रूहानी बातों से या विजडम की भी बातों से। मतलब कि वो बड़ी बातों को, जो सूली है उसको कांटा बना देते हैं, बड़ी बात को छोटा कर देते हैं विजडम की वजह से। ये कैसे पॉसिबल है? brahmakumaris में आकर के सीखेगा। omshanti.